अरे वाह, आज तो खेलने का बहुत ही मज़ा आ गया, पर मुझे बहुत देर हो गई, रात हो चुकी है। फ्रैंकल भैया मुझे बहुत चिल्लाएंगे। चलो फटाफट घर जाता हूँ, कल से मुझे जल्दी घर आना पड़ेगा। अरे ये कौन है?
shinchan, आखिरकार तुम घर आ ही गए।
अरे हाँ, मैं तो घर आ गया हूँ, पर तुम कौन हो? मेरे घर के बाहर क्या कर रहे हो? मेरे फ्रैंकल भैया किधर हैं?
shinchan, मैं वही राक्षस हूँ जो लोगों को उठा लेता है और फिर उन्हें कच्चा खा जाता है। वही मैं तुम्हारे साथ करने वाला हूँ shinchan. आज मैं तुम्हें यहाँ से उठा के लेके जाऊंगा, फिर तुम्हें खा जाऊंगा shinchan. मैंने सुना है तुम इस शहर के मशहूर लड़के हो, तो तुम्हें खाने में मजा आ जाएगा shinchan.
अरे तुम क्या कह रही हो? क्या तुम वही राक्षस हो? अरे प्लीज मुझे छोड़ दो, मुझे मत लेके जाओ। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मैं तो अभी कितना छोटा हूँ। प्लीज मुझे मत लेके जाओ, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ।
shinchan, मेरे सामने इमोशनल ड्रामा नहीं चलेगा। <laughs> अगर मैंने डिसाइड कर लिया है कि मैं तुम्हें लेके जाऊंगा, मतलब मैं तुम्हें लेके जाऊंगा shinchan. आज तो मैं तुम्हारा सूप बना के पीऊंगा। <laughs>
अरे ये तुम क्या कर रहे हो? अरे मुझे दर्द हो रहा है, प्लीज मुझे छोड़ दो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मुझे नहीं जाना तुम्हारे साथ। अरे फ्रैंकल भैया, फ्रैंकल भैया मुझे बचाओ, ये देखो ये राक्षस मुझे अपने साथ लेके जा रहा है। अरे मुझे छोड़ दो, मुझे नहीं मरना, अरे प्लीज मुझे जाने दो।
shinchan, तुम कितना भी गिड़गिड़ा लो, लेकिन मैं तुम्हें छोड़ने वाला नहीं हूँ। आज तो मैं तुम्हें खा ही जाऊंगा। वैसे भी बच्चे मुझे बहुत पसंद है। तुम्हारा मांस बहुत ही अच्छा निकलेगा shinchan. अब चलो हम यहाँ से चलते हैं shinchan, अपने घर को बाय बाय बोल दो।
अरे ये क्या तुम मुझे हवा में उड़ा के कहाँ लेके जा रहे हो? प्लीज मुझे जाने दो, मुझे नहीं मरना है। अरे मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ, मुझे तुम कहाँ लेके जा रहे हो? अरे ये क्या तुम मुझे हवा में क्यों उड़ा रहे हो? मुझे ऊंचाई से बहुत डर लग रहा है, अरे मुझे जाने दो।
अरे shinchan, तुम क्यों फिक्र करते हो? तुम्हारे जैसे और भी लोग हैं जो आज मेरा भोजन बनने वाले हैं, इसलिए तुम फिक्र मत करो। तुम्हारे साथ बहुत जन आज मरने वाले हैं, सबको मैं जिंदा खा जाऊंगा। पहले तो सबसे पहले तुम्हारा चेहरा ही खाऊंगा, एकदम मजा ही आ जाएगा, डिलीशियस।
अरे नहीं नहीं, तुम ऐसा मत करना, मुझे मत मारना। अरे फ्रैंकल भैया, मुझे बचाओ।
अरे यार पता नहीं ये shinchan कहाँ रह गया, इतनी रात हो चुकी है लेकिन ये अभी तक खेल ही रहा है, अभी तक ये वापस नहीं आया। मैंने उससे कहा था कि रात होने से पहले वापस घर आ जाना, लेकिन ये लड़का अभी तक नहीं आया। कल से मैं इसे बाहर जाने ही नहीं दूंगा।
अरे भाई तुमने देखा क्या, आज वो राक्षस एक छोटे बच्चे को उठा के लेके चला गया। लगता है आज वो राक्षस उस छोटे बच्चे को ही खाने वाला है। अरे हाँ, मुझे भी यही लगता है। आज बेचारा वो बच्चा उसका शिकार बन गया। बच्चा कितना चिल्ला रहा था पर राक्षस ने एक ना सुनी, उसे उठा के लेके चला गया।
अरे ये लोग क्या बात कर रहे हैं? अरे भाई साहब आप लोग किस राक्षस की बात कर रहे हैं और वो किस बच्चे को उठा के लेके चला गया?
अरे पता नहीं भाई साहब, आपके घर के बाहर ही बेचारा एक बच्चा आया था, उसी को वो राक्षस उठा के लेके चला गया। और बच्चा बहुत चिल्ला रहा था और कह रहा था फ्रैंकलिन भैया मुझे बचाओ। उस बेचारे बच्चे को वो राक्षस उठा के लेके चला गया। हमने सोचा कि हम उसकी मदद करें, लेकिन हम उसकी मदद कैसे करते। वो राक्षस बहुत ही खतरनाक है, वो सबको उठा के लेकर चला जाता है और फिर उन्हें कच्चा खा जाता है। पता नहीं उस बच्चे का क्या हुआ होगा।
अरे क्या कहा, वो छोटा बच्चा फ्रैंकलिन भैया बोल रहा था। अरे इसका मतलब वो shinchan है, इसका मतलब वो राक्षस मेरे shinchan को पकड़ के लेके चला गया। अरे यार ये क्या हो गया। भाई साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने मुझे बता दिया, वरना तो मुझे पता ही नहीं चलता। अब मुझे कैसे भी करके shinchan को बचाना होगा। shinchan तू घबराना मत, तेरे फ्रैंकलिन भैया तुझे बचाने के लिए आ रहे। shinchan मैं तुझे कैसे भी करके बचा के रहूंगा। वो राक्षस अगर मुझे मार भी देगा ना shinchan तो भी मैं मर जाऊंगा, लेकिन मैं तुझे बचा के रहूंगा shinchan. तेरे फ्रैंकलिन भैया तुझे बचाने के लिए आ रहे हैं, तो घबराना मत shinchan. अरे ये क्या, मैं shinchan को कितनी देर से ढूंढ रहा हूँ लेकिन मुझे shinchan मिल ही नहीं रहा है। पता नहीं उस राक्षस ने shinchan को कहाँ छुपा के रखा होगा। हे भगवान, कहीं वो राक्षस shinchan को कुछ कर ना दे। मुझे फटाफट कैसे भी करके उस राक्षस को ढूंढना ही होगा और मेरे shinchan को बचाना होगा। अगर मैंने जल्दी नहीं ढूंढा तो क्या पता वो shinchan को कुछ कर ना दे। मुझे फटाफट shinchan को ढूंढना होगा। अरे यार shinchan तू कहाँ है, मैं तुझे कब से ढूंढ रहा हूँ shinchan, तू मुझे मिल जाना। अरे ये क्या, वो रहा shinchan और उसके बाजू में तो वो राक्षस भी है। अरे ये क्या, shinchan लेटा क्यों है? लगता है shinchan बेहोश हो चुका है। और ये क्या, इस राक्षस ने तो बहुत सारे लोगों को उठा लिया है। अब मैं क्या करूं, मेरे shinchan को कैसे बचाऊं? अगर मैं डायरेक्ट जाऊंगा तो वो राक्षस मुझे भी पकड़ लेगा। मुझे कैसे भी करके चालाकी से जाना होगा और मेरे shinchan को बचाना होगा।
अरे वाह, आज तो मैंने बहुत सारे लोगों को उठा लिया और इनके साथ साथ एक छोटे बच्चे को भी उठा लिया। पहले इन सबको खाऊंगा, उसके बाद इस मासूम से छोटे बच्चे को लास्ट में खाऊंगा। पहले इन बड़ों से शुरुआत करता हूँ और इनका ताज़ा ताज़ा मांस खाता हूँ। आज तुम लोगों को मुझसे कोई नहीं बचा सकता, अब मैं तुम सबको खा जाऊंगा।
तुम्हें खाने में तो मुझे बहुत मजा आएगा। अब मैं खाना शुरू करता हूँ और सबसे पहले मैं तुम्हें खाऊंगा। तुम मुझे बहुत ही स्वादिष्ट लग रही हो। <laughs> मजा आ गया, क्या ही डिलीशियस हो, तुम्हारा टेस्ट तो लाजवाब था। अब चलो अगली बारी तुम्हारी है। <laughs> चिल्लाने का कोई मतलब नहीं, अब तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचाने वाला है। अब चलो तुम आ जाओ। अरे ये क्या, ये कुत्ता कहाँ से आ गया? लेकिन कोई नहीं, अब मैं इसे भी खा जाऊंगा। आज तो मेरा पेट एकदम भरने वाला है। <laughs> देखा मुझ पर भौंकने का अंजाम।
अरे यार ये क्या हो रहा है, ऐसे तो ये एक एक करके सबको खा जाएगा और फिर लास्ट में shinchan को भी खा जाएगा। मुझे कैसे भी करके इन लोगों को बचाना होगा, पर मैं इसको कैसे हराऊं? मेरे पास तो कुछ चीज़ भी नहीं है जिससे कि मैं इसको मार सकूं। अरे ये क्या, ये तो सबको खा रहा है। अब मैं क्या करूं, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। अब लास्ट में ये shinchan को भी खा जाएगा, मैं कैसे shinchan को बचाऊं?
अरे वाह, सबको खा के मजा आ गया। अब बस ये छोटा बच्चा बचा है, अब इसको खा जाता हूँ। ये तो बड़ा ही स्वादिष्ट लग रहा है, पर ये क्या, ये तो सो रहा है। ए उठ, तेरी तो तू यहाँ पे सो रहा है, इसकी तो इसको अभी उठाता हूँ। आखिरकार तुम उठ ही गए मासूम बच्चे। अब तुम्हारा जाने का समय आ गया है, क्योंकि मैं तुम्हें खाने वाला हूँ।
अरे नहीं, मुझे मत मारो, प्लीज मुझे छोड़ दो, मुझ पे दया करो, मैं तो मासूम सा छोटा बच्चा हूँ, मुझे खा के तुम्हारा पेट भी नहीं भरेगा। अरे मुझे मत खाओ। अरे फ्रैंकल भैया आप किधर हो, मुझे बचा लो, ये मुझे मार देगा।
अरे ये क्या, shinchan की जान तो खतरे में, लेकिन मैं shinchan को कैसे बचाऊं? मेरे पास तो कुछ यहाँ पे हथियार भी नहीं है जिससे कि मैं राक्षस को मार सकूं। अरे यार इधर कुछ रखा हुआ भी नहीं है। अरे ये क्या, ये तो चाकू है। हाँ चलो मेरा काम हो गया, इस चाकू से अब मैं इस राक्षस को मार सकता हूँ। मैं पीछे से जाता हूँ और इस राक्षस को मार देता हूँ, लेकिन मुझे ध्यान से जाना होगा, कहीं वो राक्षस मुझे देख ना ले। एकदम आराम आराम से।
चिल्लाने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि तुम्हें बचाने कोई नहीं आने वाला है।
अरे मुझे मत मारो।
हाँ ये ले राक्षस।
अरे ये क्या फ्रैंकल भैया आप आ गए। अरे फ्रैंकल भैया वाह, आपने तो कमाल ही कर दिया।
आपने सही समय पे मेरी जान बचा ली, वरना ये तो मुझे खा ही जाता फ्रैंकल भैया।
Shinchan अच्छा हुआ कि सही समय पे चाकू मिल गया, वरना Shinchan मैं तो तेरी जान बचा ही नहीं पाता और मैं तुझे हमेशा हमेशा के लिए खो देता Shinchan. अच्छा हुआ कि ये चाकू मिला और मैं इस पे वार कर सका Shinchan, और ये ख़त्म हो गया।
हाँ फ्रैंकल भैया, आपने बहुत ही सही किया, इसे ख़त्म कर दिया। इसने पता है बहुत जन की जान ली है, ये सबको उठाता था और फिर खा जाता था फ्रैंकल भैया, इसने बहुत लोगों को मारा है। अच्छा हुआ कि आप सही समय पे आ गए और आपने मेरी जान बचा ली और इस राक्षस को भी ख़त्म कर दिया। अब किसी की भी जान नहीं जाएगी फ्रैंकल भैया। आपको पता है मैं कितना डर गया था, जैसे मैं घर के बाहर पहुंचा था फ्रैंकल भैया, वैसे ही इसने मुझे उठा लिया था और फिर ये यहाँ पे लेके आ गया और फिर मैं डर के मारे बेहोश हो गया था फ्रैंकल भैया, और मुझे अभी होश आया।
हाँ Shinchan मुझे पता चला, और जैसे ही मुझे पता चला ना वैसे ही मैं तुझे ढूंढने के लिए निकल गया Shinchan. वो तो अच्छा हुआ जैसे मैं घर के बाहर निकला ना Shinchan, तो दो आदमी खड़े थे, उन्होंने मुझे तेरे बारे में बताया Shinchan, वरना तो मुझे कुछ पता ही नहीं चलता और मैं तुझ तक नहीं पहुंच पाता Shinchan. वो तो भला उन दोनों का कि वो घर के बाहर मुझे मिल गए और मुझे तेरे बारे में सब कुछ पता चला Shinchan. फिर मैं तुझे ढूंढने निकल गया और तू मुझे मिल भी गया Shinchan, और अच्छा हुआ कि मैं सही मौके पर पहुंच गया, वरना ये तुझे खा ही जाता Shinchan.
हाँ फ्रैंकल भैया, पर अब अच्छा हो गया, ये मर चुका है, अब ये किसी को नहीं खाएगा। चलो फ्रैंकल भैया हम लोग घर चलते हैं। तो दोस्तों आखिरकार ये राक्षस मर ही गया। ये राक्षस बहुत ही बुरा था, ये सबको उठा लेता था और फिर जिंदा खा जाता था। इसने मुझे भी उठा लिया था। वो तो अच्छा हुआ कि फ्रैंकल भैया सही समय पे आ गए और इसको मार दिया, वरना आज तो मैं जिंदा ही नहीं रह पाता। लेकिन इसने बहुत लोगों को खा लिया, मुझसे पहले भी इसने पाँच छः लोगों को पकड़ा था, उन सबको ये खा गया। लेकिन अब ये किसी को नहीं खा पाएगा क्योंकि ये मर चुका है और सब लोग सेफ रह पाएंगे। तो बस दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। और हाँ दोस्तों, हमें Instagram पर भी ज़रूर फॉलो करना, आपको आईडी डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। और दोस्तों comment करके ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। हम फिर मिलेंगे हमारी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।